नमस्कार दोस्तों, आदाब, सत श्री अकाल, जय जोहार। मेरा नाम है आनंद कुमार और अचानक मार टाइगर रिजर्व के Chaparwa से मेरा प्रणाम कीजिए स्वीकार। मित्रों, इस समय मैं अचानक मार टाइगर रिजर्व क्षेत्र के लगभग सेंटर पॉइंट है यह Chaparwa, यहाँ पे हूँ। Chaparwa दो कारणों से बहुत फेमस है। एक तो यह कि यह वह धरती है जहां स्वर्गीय खेड़ा जी ने यहां शिक्षा का अलख जगाया था। इस क्षेत्र में उनको यहां का गांधी कहा जाता था, कहा जाता है और कहा जाता रहेगा। एक्चुअली खेड़ा जी ने करीब 40 साल पहले यहाँ शिक्षा का अलख जगाया था और आज भी इस क्षेत्र के, अ, बहुत सारे जो स्टूडेंट हैं, छात्र छात्रा हैं, शिक्षा ग्रहण करते हैं। पिछले 40 सालों में खेड़ा जी के द्वारा लाखों बच्चों का, खासकर बैगा समुदाय के जो लोग हैं, उनको शिक्षित किया गया है। निसंदेह ऐसे आत्मा को मैं यहाँ से नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। दूसरा यह कि इस क्षेत्र में Chaparwa में पहली बार यहाँ पे अंग्रेजों के समय यहाँ का रेस्ट हाउस बना हुआ है, जो कि इस क्षेत्र को डेवलप करने में, लोगों का आने जाने में भी काफी सुविधा रहा है। मित्रों, पिछले कुछ दिनों से हम कलाकार जो है हाथियों से बचने के उपाय, वनों को आग न लगाएं, वन और वन्य प्राणियों की रक्षा करें, क्योंकि Van hai जल है तो जीवन है। मित्रों, सूर्य, पानी, जमीन और वन, इन सब चीजों की वजह से ही मानव जीवन की कल्पना की जा सकती है। आप ठीक मेरे पीछे एक मैप देख रहे हैं जिसमें अचानकमार टाइगर रिजर्व क्षेत्र का, अ, पूरा एरिया बताया हुआ है, अलग-अलग रेंज जो है उसका पूरा मैप है। तो मित्रों, मैं चाहता हूं कि शिक्षा का अलख, चाहे वह स्कूली शिक्षा हो या समाज के हित में कोई हो, जिसमें कि हाथियों, वनों, वन्य प्राणियों, ये सब की रक्षा, सुरक्षा और स्वयं का भी देख रेख करना जरूरी है। वन विभाग हमेशा तत्पर है, आपके साथ है। तो हम कलाकारों का यह प्रयास है कि आप वनों में आग न लगाएं, हाथियों से दूरी बनाकर रखें। कोई भी आपके पास दिक्कत आता है तो उसकी जानकारी वन विभाग के अधिकारियों को दें और किसी भी वन्य प्राणी का आप शिकार न करें, हत्या न करें। जीव जंतु, वन्य प्राणी, वन, पानी, धरती, सूर्य हमारे लिए बहुत जरूरी है। इसके बिना हम जीवन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए प्रणाम, जय जोहार, जय हिंद।